कहिए कैसे हैं आप? देखिए, चाहते तो हम सभी हैं कि दिन की शुरुआत ना हमारी बहुत अच्छी हो, शानदार हो, ताकि पूरा दिन हमारा बहुत अच्छा बीते। पर क्या ऐसा होता है? बताएं मुझे। अक्सर ऐसा नहीं होता। और इसकी मेन वजह पता है क्या है? मेन रीज़न रात। रात की हमारी कुछ आदतें, जैसे कि हम नींद पूरी नहीं लेते, जैसे कि हम कुछ ऐसा खा लेते हैं तला भुना, स्पाइसी, जिससे पेट में बहुत भारीपन रहता है, जिससे हमें बहुत दिक्कत होती है। या फिर हम डिसाइड ही नहीं करते कि अगले दिन हमने क्या-क्या करना है, मतलब ये डिसाइड करके नहीं सोते, सोचते नहीं है अगले दिन का, या कोई गोल ही नहीं है, कुछ करना ही नहीं है, कुछ पता ही नहीं है। या फिर पूरे दिन की जो नेगेटिविटी होती है ना हमारे, वो इस कदर हावी रहती है कि हम यही सोचते सोचते सो जाते हैं। मतलब पूरा दिन हमारा किस तरह से बीता यही सोचते सोचते ना मतलब हम सो जाते हैं। या फिर हमारे शरीर में ना फ्रेशनेस नहीं रहती, मतलब हम सुबह उठते हैं ना तो भी ऐसे नींद नींद सी लगती है। मतलब कितनी बार ऐसे होता है कि सुबह उठते हैं और उठते सारी उबासी आनी शुरू हो जाती है। तो ये सब ठीक हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। हमारे दिन की जो हम सोच रहे हैं ना कि एक किक स्टार्ट हो, मतलब पूरी एनर्जी भरी हो हमारे हमारे दिन में, मतलब शुरुआत हमारी ऐसी हो कि हम बस काम निपटाते जाएं, फटाफट फटाफट करते जाएं, ऐसा बिल्कुल हो सकता है। बस ज़रूरत है अपनी Night Habits, कुछ रात की आदतें हैं ना, उसको सुधार लें। अब वो क्या आदतें हैं, आज की वीडियो इसी बारे में। सबसे पहली आदत, टाइम फिक्स हो। टाइम किसका फिक्स हो? खाना खाने का। मतलब कोई टाइम फिक्स है ही नहीं, कभी रात को 10 बजे, कभी 11 बजे, कभी 11:30, कभी 12, और कितनी बार तो ऐसे होता है खाना खाते ही सो गए। तो ये चीज़ें ठीक नहीं है। हमने टाइम फिक्स कर लिया कि रात को 7 से 8 बजे के बीच में हमने खाना फिनिश कर देना है, मतलब 8 बजे के बाद नो डिनर। एक चीज़ हमने ये फाइनल करनी ही है। ये हम अगर सोच रहे हैं ना कि मतलब हम कुछ ऐसी आदतें अपनाएं जिससे हमारे दिन की शुरुआत बहुत अच्छी हो, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम जल्दी खाना खाएं, प्लस खाना हल्का खाएं। ये भी इक्वली ज़रूरी है। ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं। देखिए बहुत सिंपल सी बात है कि हमारा जो ब्रेकफास्ट है ना वो राजा की तरह होना चाहिए, एकदम खूब बढ़िया, और लंच जो है ना राजकुमार की तरह, और डिनर भिखारी की तरह। मतलब जितना लाइट से लाइट हम खा सकते हैं ना रात को सोने से पहले, हमें वो खाना है। समझ रहे हैं आप इस बात को? ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। अब आती है दूसरी आदत, जब हम सो रहे हैं तो सो रहे हैं, मतलब सो रहे हैं तो सो रहे हैं, पर हम क्या कर रहे हैं, हम सो रहे हैं पर सो नहीं रहे। मोबाइल पास में रखा हुआ है ना, उसमें हल्की सी भी बिप हुई, कोई हल्का सा म्यूजिक सा आया, लगा कोई मैसेज आया, देखने लग गए। मतलब टाइम का देखना ही नहीं है, रात के 12 बजे हैं, 1 बजा है, 2 बजा है, मतलब कोई कोई टाइम नहीं है। इसलिए ज़रूरी क्या है, जब सो रहे हैं तो सो रहे हैं, इसको दूर मोबाइल को दूर, मतलब ये बिल्कुल नींद डिस्टर्ब कर देती है। इसकी वजह से जब हम सुबह उठते हैं ना, मतलब नींद पूरी नहीं होती, थका थका महसूस होता है, एक्टिवनेस नहीं रहती बॉडी में, इसलिए दूर रख दीजिए और इसको ना साइलेंट पे कर दीजिए। कई बार क्या होता है कि चलो दूर भी है फिर भी कोई बिप हुई, चलो मैसेज आया, चलो देख लिया, फिर शुरू हो गए, चलो चैटिंग करनी, बात करनी शुरू कर दी। ये बहुत नुकसान करता है। इस चीज़ को समझना होगा। मतलब हमारी ना एक बॉडी क्लॉक होती है, जो टाइम अगर फिक्स होगा ना हमारा सोने का, कि मैंने 10 बजे बेड पे चले जाना है, lights off, TV off, mobile दूर, तो अगर हम इसी आदत को, जैसे 10 बजे वाली आदत है, इसको कॉन्टिन्यूस अपनाएंगे ना 20-21 दिन तक, फिर आप ये महसूस करेंगे कि 21वें दिन ठीक रात को 10 बजे आपकी आईज खुद हैवी होनी शुरू हो गई, मतलब नींद आनी शुरू हो गई आपको। ये चीज़ होती है, मतलब ये जो बॉडी क्लॉक होती है ना, हमारे शरीर में भी घड़ी लगी होती है, तो अगर इसके हिसाब से चलेंगे तो बहुत बढ़िया बात है। समझ रहे हैं ना आप इस बात को? देखिए आप में से तो बहुत लोग ये सोचोगे पता ही है, इसमें क्या नई बात है। बिल्कुल पता है, मुझे ये भी पता है कि आपको ये बात पता है, पर अप्लाई तो कीजिए। खाली पता होने से क्या हो गया? पता होने से क्या सब ठीक हो जाएगा? फिर दुखी होते हैं, परेशान होते हैं, फिर सोचते हैं कि सुबह आंख नहीं खुलती, सुबह उठा नहीं जाता है ना। कितनी बार होता है कि सुबह उठा रहे हैं, बस 5 मिनट और, 15 मिनट और, 20 मिनट और, हम इस तरह से करते रहते हैं ना। तो ये चीज़ से ही तो बचना है हमें, यही चीज़ें तो ठीक करनी है। और इस चीज़ को ठीक करने के लिए हमें रात की आदतों को सुधार करना है। सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है। अब आती है तीसरी आदत। देर शाम को हमको ना बॉडी को थोड़ा सा एग्जर्ट करना है, थोड़ा सा घुमाना फिराना है, पसीना निकालना है। मतलब कहने का मतलब ये है, कई बार क्या होता है कि सुबह के बैठे हुए हैं, काम कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए सिटिंग जॉब है, सुबह 10 बजे से शाम को 5 बजे तक बैठे हुए हैं, बैठे हुए हैं, बैठे बैठे काम कर रहे हैं, या फिर बैठे हुए काम नहीं कर रहे, काम ऐसा नहीं है पर हमारी आदत ऐसी हो गई कि बैठे बैठे ऑर्डर दे रहे हैं, हाँ भाई पानी ले आना, अरे वो दूसरे कमरे में मेरा चार्जर रखा है वो दे दो, अरे देखना बाहर घंटी हुई कौन आया, मतलब बैठे बैठे ऑर्डर दे रहे हैं, खुद क्यों नहीं चल के जाते? देखिए चलना फिरना बहुत ज़रूरी है। वो बोलते हैं ना, तन जितना घूमता रहेगा उतना स्वस्थ रहेगा। तो चलिए फिरिए, बहुत अच्छी बात है। हम तो ना इतना आलस कर जाते हैं, इतना आलस कर जाते हैं कि जैसे मान लीजिए घर से बाहर जाना है, सामने वाली शॉप पे जाना है, तो भी चलो स्कूटी ले लेते हैं, चलो गाड़ी में चलते हैं, मतलब इतना आलस। या सीढ़ियों पे भी जाना है ना और लिफ्ट लगी हुई है तो लिफ्ट लेते हैं। गलत है। मैक्सिमम मैक्सिमम चलना चाहिए, जितना हो सकता है चलना चाहिए। जैसे मैं आपको बताऊं, ये घड़ी है मेरी, है ना, और इसमें मैंने अपने स्टेप्स फिक्स किए हुए हैं कि मैंने एक दिन में इतने स्टेप्स चलने हैं। जैसे शुरुआत मैंने 2000 से की, फिर 3000, 4000, 5000, ऐसे स्टेप्स फिक्स कर दिए। फिर जैसे ही जैसे ही मतलब पूरे दिन में जब वो स्टेप्स हो जाते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने 6000 फिक्स कर रखे हैं और उसी समय इसमें बिप बन जाती है, मतलब बिप हो जाती है, इसका मतलब मेरे 6000 पूरे हो गए।
तो एक तरह की ना मोटिवेशन रहती है कि भाई करना है, पूरे दिन में इतना चलना है, इतना चलना है, तो ये करना चाहिए। कहने का कुल मिलाकर मतलब यही है कि चलना फिरना चाहिए, बहुत ज़रूरी है हमारे शरीर के लिए। थोड़ा सा पसीना बहाना चाहिए। जितना हम पसीना बहाएंगे, हम थकेंगे, उतनी अच्छी नींद आएगी, उतनी अच्छी नींद आएगी, रात को अच्छी तरह सोएंगे और सुबह फ्रेश उठेंगे। फ्रेश उठेंगे यानी एकदम किक स्टार्ट होगी, एकदम बढ़िया स्टार्ट होगी। अब आती है चौथी आदत। रात को ना हमने लिस्ट बना के सोनी है कि हमने अगले दिन क्या-क्या काम करने हैं और प्रायोरिटी वाइज, भाई ये काम मेरा कितना ज़रूरी है, ये मैंने इस समय करना है, ये इस समय, और ना टाइमिंग भी लिखे हूँ, भाई इस समय से इस समय तक मैंने ये करना है, इस समय से इस समय तक ये करना है और ये करना ही है। कई बार होता है ना कि सुबह हम उठते हैं तो चलो अभी तो उठता हूँ, आधे घंटे बाद उठता हूँ, अभी तो बहुत जल्दी है, या सोचते रहेंगे जैसे आँख खुलेगी आज तो कुछ काम ही नहीं है, पता नहीं क्या करना है, लेटे रहते हैं, लेट के करवटें बदलते रहेंगे, सोचते रहेंगे सुबह सवेरे। तो ये चीज़ नहीं होगी। जब हमने एक लिस्ट बना रखी है, हमें पता है कि हमने ये ये काम करने हैं, फिर हम एकदम से बिस्तर छोड़ेंगे, मतलब एकदम से उछल के पड़ेंगे। जब सुबह होगी, अलार्म बजेगा तो हम एकदम से उठ जाएंगे कि हाँ मैंने ये ये काम करने हैं और ये बहुत ज़रूरी है। देखिए एक बहुत सीधी सी बात है कि मंजिलों को पाने वाले देर तक सोया नहीं करते। आगे वो ही बढ़ते हैं जो सूरज को जगाते हैं, पीछे वो रह जाते हैं जिन्हें सूरज जगाता है। अब आती है पांचवी आदत। रात को ये सोचना है कि आज मेरे साथ अच्छा क्या होगा। हम पता है क्या थोड़ा सा नेगेटिव हो जाते हैं, हम ये सोचते हैं उसने ऐसे कहा था, उसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया, मतलब हमारी सोच ना गलत डायरेक्शन में चली जाती है, हम नेगेटिव बातें सोचने लगते हैं, जबकि हमें ये सोचना है कि आज मेरे साथ अच्छा क्या हुआ, और जो भी चीज़ अच्छी हुई, जो भी बात अच्छी हुई, बेशक उसको नोट कर लीजिए, क्योंकि जब हम नोट करेंगे, उसको पढ़ेंगे तो थोड़ी सी ना स्माइल आएगी, हमें अच्छा लगेगा, क्योंकि वो अच्छी बात हुई है ना। देखिए ज़रूरी नहीं कि हर दिन अच्छा ही हो, पर हर दिन में कुछ ना कुछ बात, कुछ ना कुछ बात तो अच्छी होती ही है। तो आप उसको सोचिए, मतलब पॉजिटिव बात को सोचिए कि मेरे साथ आज ये अच्छा हुआ, आज उसने ऐसे कहा था, बेशक छोटी सी बात क्यों ना हो, पर वो सोचनी है और हो सके तो उसको लिखना है। और अगर आपको लग रहा है कि नहीं नहीं हमारे साथ तो कभी अच्छा होता ही नहीं है, कभी ऐसे लोग हैं ही नहीं, कभी ऐसी कोई बात होती ही नहीं है, तो आप कीजिए ना, आप लोगों के चेहरे पे स्माइल लाइए, आप कुछ ऐसा कीजिए कि जैसे रिस्पेक्ट से बात कीजिए, आराम से बात कीजिए, प्यार से बात कीजिए आप लोगों के साथ। मतलब जब अपने किसी फ्रेंड को मिल रहे हैं या अपने फैमिली मेम्बर से बात कर रहे हैं, उसको अप्रिशिएट कीजिए, मतलब उसकी कोई बात बहुत अच्छी लग रही है, पता है क्या तुम्हारी ये बात ना मुझे बहुत ही अच्छी लगती है, मतलब हमेशा मैं याद करती हूँ या हमेशा मैं याद करता हूँ, तुम्हारी ना ये बात मुझे बहुत ही अच्छी लगती है, हमेशा याद रहती है। मतलब उनको एनकरेज करना, कि हाँ तुम कर सकते हो, क्यों नहीं कर सकते, इस तरह की बातें। तो ये जब बातें हम सामने वाले से करेंगे तो उनके चेहरे पे स्माइल आएगी। जब उनके चेहरे पे स्माइल आएगी और आपको ये पता लगेगा ये स्माइल आपकी बातों की वजह से आई है, तो आपके चेहरे पे भी ऑटोमेटिकली स्माइल आ जाएगी। हम पता है क्या थोड़ी सी एक्सपेक्टेशंस रख लेते हैं, उसकी वजह से हम कुछ अच्छा करते ही नहीं है, मतलब कर, करना ही नहीं चाहते दूसरों के लिए, क्योंकि हम नेगेटिव सोच हो जाती है ना हमारी कि हमारे लिए कोई अच्छा नहीं कर रहा, हम किसी के लिए अच्छा क्यों करें। हटा दीजिए, पॉजिटिव, बस पॉजिटिव सेल्फ टॉक हो, खुद से पॉजिटिव बातें करनी है और दिन भर में जो भी पॉजिटिव हुआ उसके बारे में सोचना है। देखिए उम्मीद अगर रखनी है ना तो रब से रखिए, सबसे नहीं। और अगर भगवान ने कुछ दिया है तो शुक्र कीजिए, thank God, भगवान जी आपका लाख लाख शुक्र है। और अगर नहीं दिया तो सब्र कीजिए, वो ज़रूर देगा, उसके घर में देर है अंधेर नहीं। ये चीज़ें, ये सोच लेके चलेंगे ना, ये सोच लेके आप रात को एंड करेंगे, मतलब नई शुरुआत के लिए आप सो रहे हैं, देखिएगा कितना फर्क पड़ेगा। पॉजिटिव माइंडसेट के साथ सोएंगे ना, बहुत फर्क पड़ता है, बहुत फर्क पड़ता है। अगर हम थोड़े से सुलझे हुए हो ना तो ज़िंदगी इतनी भी उलझी हुई नहीं है। बस ज़रूरत क्या है कि हम ना कुछ बातों का, ये जो छोटी-छोटी आदतें हैं ना, इनमें सुधार कर लें। ये कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी आदतें तो है नहीं, बस इनमें सुधार कर लें। क्योंकि आपको पता है एक छोटा सा छेद, बिल्कुल छोटा सा छेद पूरे के पूरे इतने विशाल, इतने बड़े जहाज को भी डुबो सकता है। लाइफ क्या है? एक जर्नी है, तो इसको ज़बरदस्ती नहीं बल्कि ज़बरदस्त तरीके से तय करना है हमें, ज़बरदस्त तरीके से। वैसे आप बताएं आप क्या सोचते हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें ये जो एक बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।